नमस्कार, मैं हूँ मनीष शर्मा। खबरों की शुरुआत हम करेंगे आज सुप्रीम कोर्ट ने जो विधानसभा चुनाव से पहले मुफ्त रेवड़ियाँ बांटने के मसले पर दाखिल जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए मध्य प्रदेश और राजस्थान को जवाब के लिए कहा है। इस पर हम चर्चा की शुरुआत करेंगे। मेरे साथ खास मेहमान मौजूद होंगे BJP और Congress से। मेरे साथ मेरे वरिष्ठ सहयोगी अखिलेश शर्मा भी स्टूडियो से मौजूद होंगे। आपको बता दें कि मुफ्त चीजें बांटने के मामले पर दाखिल जनहित याचिका पर सुप्रीम सुनवाई चल रही है। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार, चुनाव आयोग, राजस्थान और एमपी सरकार से जवाब मांगा है। सुप्रीम कोर्ट ने रिजर्व बैंक को भी नोटिस जारी किया है। कोर्ट ने जवाब दाखिल करने के लिए चार हफ्ते का वक्त दिया है। याचिका में कहा गया है कि चुनावी लाभ के लिए मुफ्त योजनाओं से लोगों पर भी बोझ बढ़ता है। याचिका के जरिए विधानसभा चुनाव से पहले मुफ्त चीजें बांटने के वादों पर रोक लगाने की मांग की गई है। इस पर याचिकाकर्ता के वकील ने सुनवाई के दौरान कहा कि चुन-, चुनाव से पहले नकदी बांटने से ज्यादा क्रूर कुछ नहीं हो सकता और ये हर बार होता आया है, हर चुनाव में होता आया है। उसका बोझ आखिर में टैक्स पेयर्स यानी करदाताओं पर ही पड़ता है। सुप्रीम कोर्ट ने इस याचिका को फ्रीबीज मामले में दाखिल दूसरी याचिकाओं के साथ क्लब कर दिया, जोड़ दिया और संबंधित राज्यों से चार हफ्ते में जवाब मांगे। और इस पर बात करने के लिए Congress से मेरे साथ प्रवक्ता भरत मेघवाल मौजूद है। हम कोशिश करेंगे कि BJP की प्रवक्ता भी हमारे साथ हों और मेरे सहयोगी स्टूडियो में अखिलेश शर्मा मेरे साथ मौजूद होंगे। अ, भरत जी, बड़ा झटका है आपके लिए, क्योंकि आपकी सरकार तो पूरी तरह से इन फ्री और कल्याणकारी योजनाओं के आधार पर ही रिपीट का सपना देख रही है।
मनीष जी देखिए, झटका किसी तरह का नहीं है। हमें पहली बात तो ये समझनी होगी कि इस देश के अंदर जो हमारा संविधान है जिसके अंतर्गत हमारा देश चलता है, उसमें भी इस बात का जिक्र किया गया है कि राज्य सरकारें अपने नीति निर्धारण के अंतर्गत अगर उन्हें लगता है कि, अ, कुछ वंचित, पिछड़े या आर्थिक दृष्टि से कमजोर लोगों को समाज की मुख्य धारा में जोड़ने के लिए, अ, ऐसी योजनाओं को लाया जाएगा तो वो योजनाएं सही होती हैं, वह योजनाएं फ्री रेबीज के काउंटिंग में नहीं आ सकती। और माननीय सुप्रीम कोर्ट ने भी जो, अ, नोटिस दिया है उसमें पहले जब ये अगस्त में वहां पे हियरिंग चली तो उसमें सबसे बड़ी चीज आई कि फ्रीबीज की डेफिनेशन क्या होगी, फ्रीबीज किसे काउंट किया जाएगा। उसके लिए इन्होंने कहा कि आप सभी रा-, माननीय प्रधानमंत्री जी को भी कहा कि आप सभी राजनीतिक दलों के साथ एक बैठक करके इस चीज को पहले यह तय करें कि फ्रीबीज किससे कहा जाए। आप देखिए, स्वच्छ अगर अधिकार राजस्थान की सरकार दे रही है जिससे निरोगी राजस्थान कहला रहा है, तो मुझे नहीं लगता कि वह गलत है। शिक्षा के अंदर हम अधिकार दे रहे हैं ताकि शिक्षित हो इस देश का युवा, इस देश का हर एक व्यक्ति अगर शिक्षित होगा तो वो हमारे
भरत जी, लगता है आपकी शायद आवाज़ हम तक नहीं पहुंच पा रही है, दोबारा आपसे कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे। मुबारक खान हमारे संवाददाता इस वक्त जयपुर से मौजूद हैं। मुबारक, जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट ने सरकारों से जवाब मांगा है अलग अलग चुनावी राज्यों में, राजस्थान में क्या माहौल है? किसी सरकार की तरफ से कुछ नेताओं से बात हो पाई हो, विपक्ष से बात हो पाई हो? क्योंकि एक और मध्य प्रदेश में तो खुद भाजपा की भी सरकार है, उनसे भी जवाब मांगा गया है। तो क्या हलचल है सियासी हलकों में सुप्रीम कोर्ट के इस इस जवाब मांगने को लेकर?
तो मैसेज किया है कि यार खबर कौन सी और आप दे कौन से पे रहे।
ठीक है, आ, मैं मेरे सहयोगी, वरिष्ठ सहयोगी मेरे साथ मौजूद हैं अखिलेश शर्मा, उनका रुख कर लेता हूं। अखिलेश जी, जैसा आपने देखा सुप्रीम कोर्ट इस बार फिर से वही सख्ती दिखा रहा है और ये पहली बार नहीं है। भारत में इतिहास में देखें तो पूरे आज़ादी के बाद सत्तर सालों का इतिहास है। खासतौर पर दक्षिण भारत के राज्य तो जाने इसलिए जाते हैं कि वहाँ चुनावी वक्त आते हैं, इस तरह की मुफ्त योजनाएं और फ्री राहतों की बौछार हो जाती है। लेकिन अब ये उत्तर भारत में भी कल्चर बड़े तौर पर देखा जाने लगा है। राजस्थान की बात करें तो पिछले छः महीनों में गहलोत की तो तमाम योजनाएं इसके इर्द गिर्द रही हैं। कल कल ही की बात करें तो उन्होंने अब जो है राहतों की और पिटारा खोलते हुए महिलाओं के लिए रोडवेज बसों में अब अब छूट नब्बे परसेंट तक कर दी है। तो जिस तरह से Congress के प्रवक्ता भी कह रहे थे कि इसका क्या दायरा हो कि क्या मुफ्त है और क्या नहीं है और किस किसे योजना में लाया जाए, क्या वाकई बड़ा पेचीदा मसला है या फिर ये बहुत ही एक ओपन एंड शट केस की तरह की जो फ्री है और बाकी जो जनताओं पर बोझ डाला जाता है कर करदाताओं पर, उससे सिर्फ वोट बैंक जुटाए जाते हैं?
देखिए, बिल्कुल ये पेचीदा मामला नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने इसमें दखल दिया है और सबसे बड़ी बात यह कि परिभाषा तय करने की आवश्यकता है कि फ्रीबीज क्या है, लोक लुभावन वादे क्या हैं, जिसे रेवड़ी कहा जाता है वो क्या है, और सरकार की ओर से कल्याणकारी योजनाएं क्या है। देखिए, एक फ़र्क बिल्कुल स्पष्ट है कि जिन योजनाओं से आप केवल और केवल वोट बटोरने के लिए ये घोषणाएं कर रहे हैं, वो निश्चित तौर पर आप उनको फ्रीबीज या रेवड़ी मान करके चल सकते हैं। उदाहरण के तौर पर आपने कहा कि महिलाएं जो है वो पंचानवे प्रतिशत या नब्बे प्रतिशत उनको छूट मिलेगी किरायों में, ये निश्चित तौर पर रेवड़ी में आता है। और जिस तरह से बिजली की बात होती है कि सौ यूनिट बिजली मुफ्त, ये रेवड़ी आती है, क्योंकि आप ये कैसे तय कर सकते हैं कि जो उपभोक्ता है वो पैसा ना दे और जो कुछ करदाता है उनके जे, जेब के ऊपर ये बोझ पड़े। तो ये एक ऐसा विषय है जिसको लेकर के कि राजनीतिक दल तो कभी एक नहीं होंगे, वो हमेशा अपनी सुविधा के हिसाब से परिभाषा देते रहेंगे, इसलिए इसमें कोर्ट को ही दखल देना होगा। कोर्ट बार बार चुनाव आयोग को बोलता है कि चुनाव आयोग भी इस पर कुछ करे, लेकिन चुनाव आयोग हर बार हाथ खड़े कर देता है ये बोल करके कि हमारे अधिकार क्षेत्र से ये बाहर का मामला है। इसीलिए कारण ये है कि जैसा कि आपने बिल्कुल सही कहा, दक्षिण भारत से इसकी शुरुआत हुई थी, वहाँ पर तो मंगलसूत्र आप सोने का देते हैं, वहाँ पर आप घर में मिक्सर देते हैं, आप कलर टीवी तक दे देते हैं, ये सारी चीज़ें वहाँ पर देने की शुरुआत हुई थी। अब आप बताइए किसी के जीवन में क्या फ़र्क पड़ेगा कि उसको अगर मंगलसूत्र मिल जाए या मिक्सर मिल जाए या कलर टीवी मिल जाए, क्या उसको वाकई इन चीज़ों की ज़रूरत है? क्या उसके लिए आप अगर सरकार में तो रोज़ी रोटी कपड़ा मकान ये क्यों ना दें आप? तो ये इस पर जोर देना चाहिए।
जी
और धीरे धीरे करके ये उत्तर भारत के राज्यों में भी आने लगा है। मुझे याद है कि मध्य प्रदेश में जब अर्जुन सिंह मुख्यमंत्री होते थे तब उन्होंने एक बत्ती कनेक्शन झुग्गी झोपड़ियों को दिया था। तो वो भी उस पर सवाल उठा था कि क्या ये रेवड़ी में आता है या नहीं आता है। तब ये कहा गया था कि देखिए गरीब के घर में उजाला होना चाहिए, इसलिए इसको दिया जाए। लेकिन बड़े पैमाने पर उत्तर भारत में या कहें दिल्ली में इसकी शुरुआत तब हुई जब आम आदमी पार्टी ने अपने यही वादे किए कि मुफ्त हम बिजली दे रहे हैं, मुफ्त हम पानी दे रहे हैं। उसके बाद से ये एक बड़ा मुद्दा बना है और धीरे धीरे करके सारे राज्य अब इसको फॉलो कर रहे हैं।
अखिलेश जी, ये एक चीज़ बड़ी दिलचस्प है कि खुद BJP के नेता थे अश्विनी उपाध्याय, उन्होंने भी फ्रीबीज को लेकर एक जनहित याचिका दायर की थी और अब उसे बाकी और जनहित याचिकाओं के साथ अब सुप्रीम कोर्ट ने इसको क्लब कर दिया, जोड़ दिया। एक बात आपने बड़ा मौजूद मुद्दा उठाया कि क्या मुफ्त है और क्या मुफ्त नहीं है। क्या वाकई जो आपकी सुविधाएं हैं, जो निजी सुविधाएं, उनको मुफ्त माना, जैसे आपने बताया आप, आप, आप मंगलसूत्र बांट रहे हैं, ये दक्षिण राज्यों में होता था, टीवी बांटी जाती थी, अब वो कमोबेश राजस्थान में भी आ गया, आप स्कूटर बांटने लग गए हैं, आप साइकिलें बांटते हैं और आप तमाम जो है निजी सामान भी बांटते हैं। अब तो विधायक अपने स्थानीय स्तर पर भी कपड़े से लेकर और खाने पाने और बाकी तमाम सुविधाएं बांटते हैं। लेकिन जो गरीबी का मुद्दा है देश में, गरीबी का, पानी का, शिक्षा का, रोजगार का, स्वास्थ्य का, उन पर योजनाएं बने तो समझ आता है। Congress के प्रवक्ता कह रहे थे कि हम स्कीम्स के थ्रू दे रहे हैं, हम शिक्षा का अधिकार दे रहे हैं, स्वास्थ्य का दे रहे हैं, वो तो जाहिर तौर पर योजनाओं के जरिए दिया जाता है। लेकिन रोडवेज बसों में के, और एक डिस्पैरिटी भी पैदा करती हैं इस तरह की योजनाएं कि आप एक तबके को उससे राहत दे देते हैं, दूसरा तबका सेम उसी उपभोक्ता की तरह आप उससे बर्ताव करते हैं, किसी किसी जगह पर 100 यूनिट देते हैं, किसी को आप 200 यूनिट देते हैं, सिलेंडर में बड़ा आप गैप रखते हैं और उससे दूसरी सरकारों पर भी दबाव बनता है। जाहिर तौर पर अब गहलोत तो खुद ही बोलने लगे हैं कि मेरी जो फ्री योजनाएं थी उससे अब केंद्र पर दबाव बनने लगा, इसलिए वो उज्ज्वला के सिलेंडर सस्ते करने लगे हैं।
नहीं, बिल्कुल ये बात सही है। ये ये लकीर खींचना बहुत ज़रूरी है। Congress के प्रवक्ता की ये बात बिल्कुल सही है कि स्वास्थ्य हो, शिक्षा हो, इसमें आप अधिकार दें। देखिए, इसमें होता है कि इसमें सभी तबकों को एक समान लाभ मिलता है। अगर आप 25 लाख रुपए का स्वास्थ्य बीमा दे रहे हैं, जो कि ashok gehlot सरकार राजस्थान में दे रही है, बहुत बड़ी बात है, क्योंकि हम जानते हैं कि हमारे देश में स्वास्थ्य व्यवस्था का क्या हाल है। महाराष्ट्र में भी जो खबर चल रही है हॉस्पिटल की, वहाँ हमने देखा किस तरह से बेहाल बदहाल व्यवस्था है। तो वैसे में अगर सरकार स्वास्थ्य का बीमा दे रही है जो कि सबको मिल रहा है, उसमें आप क्राइटेरिया ये तय नहीं कर रहे कि ये इसको मिलेगा उसको मिलेगा, आप वोटों को ध्यान में रख कर नहीं दे रहे, तो वो एक स्वागत योग्य कदम है।
जी,
लेकिन जब आप ये कदम उठाते हैं कि 100 यूनिट बिजली हम फ्री देंगे, तो ये निश्चित तौर पर एक बड़ा सवाल ये खड़ा करता है कि क्या आपको ऐसी ज़रूरत पड़ गई। पहली बात तो ये कि आप 24 घंटे बिजली देते नहीं हैं, जितनी आप दे रहे हो उसमें भी आप कुछ लोगों को मुफ्त दे रहे हैं। और जाहिर सी बात है, कोई भी सरकार अपनी जेब से पैसा निकाल करके नहीं दे रही है, कोई भी पार्टी अपनी जेब से निकाल करके नहीं दे रही है, ये दूसरे व्यक्ति से, करदाता के से जो पैसा आया है उसी पैसे को आप दूसरी जगह रूट कर रहे हैं और बीच में बिचौलिया बनकर के आप वोट ले रहे हैं।
सरकारी खजाने से।
तो ये एक पूरे व्यवस्था पर सवाल खड़ा होता है। और इसका जो दूसरा बड़ा दुष्परिणाम है, जिसकी चर्चा बहुत कम होती है, होना बहुत ज़रूरी है, वो है कि राज्यों की जो अर्थव्यवस्था है उस पर इसका कितना बुरा असर पड़ रहा है। राज्यों के खजाने खाली हो रहे हैं और कई राज्यों में तो अब यह स्थिति आ गई कि कई कई महीने तक तनख्वाहें सरकारी कर्मचारियों को नहीं मिल पाती क्योंकि उनके खजाने में पैसा नहीं है। और दूसरा इसका यह भी नुकसान होता है कि जो लोक कल्याण की चीज़ें होनी चाहिए, जो सबके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर बनना चाहिए, सड़कें बननी चाहिए, बिजली की व्यवस्था दुरुस्त होनी चाहिए, उन सब पर विपरीत असर पड़ता है। कर्नाटक का उदाहरण सामने है, जहाँ पर कि सरकार कर्नाटक में Congress की बनी, पांच गारंटियां उन्होंने दी और जब विधायक आए कि उन्हें अपने अपने विधानसभा क्षेत्रों में विकास कार्य करवाना है, तो राज्य सरकार ने यह कहते हुए हाथ खड़े कर दिए कि देखिए एक साल तक तो हमारे पास पैसा केवल और केवल इन गारंटियों को पूरा करने के लिए है, विकास कार्यों के लिए नहीं है।
जी अखिलेश, हमारे साथ BJP के प्रवक्ता भी जुड़े हैं मुराद अली, मैं उनका भी रुख कर लेता हूं। मुराद, तो एक तरह से जवाब आपको भी देना पड़ेगा अब चुनाव में, क्योंकि आपकी भी सरकार जाने वाली चुनाव में मध्य प्रदेश में, अब आप वहां पर भी चुनाव लड़ने वाले हैं। आप भी तमाम तरह से गाय गरीब मंदिर को लेकर कई योजनाएं चला रहे हैं, महिलाओं के लिए जो है आप भी जो है फ्रीबीज के अनाउंसमेंट आपकी सरकार की तरफ से भी देखने को मिल रहे हैं। आप यहाँ राजस्थान पर आरोप लगाते हैं खजाना खाली कर रहे हैं देश, अब जो प्रधानमंत्री वो बोलते हैं कि राज्य डूब जाएगा, लेकिन मध्य प्रदेश में कमोबेश आप भी वही करते हैं। और अब गहलोत तो कह रहे हैं कि मैंने सिलेंडर सस्ता किया इसलिए केंद्र सरकार दबाव में आकर अब सिलेंडर वो भी सस्ता किए जा रही है, तो उस दबाव में तो कहीं ना कहीं आप भी हैं।
नहीं, ऐसा है, आपकी बात से मैं सहमत नहीं हूं। मैं निवेदन करूं सबसे पहले कि आपको ये समझना पड़ेगा कि Congress की इन फ्रीबीज सिस्टम में, केजरीवाल जी के फ्रीबीज सिस्टम में, इन दोनों की समानताओं को और भारतीय जनता पार्टी के द्वारा जो गरीब कल्याण के लिए जो चलाई जा रही योजनाएं हैं उनके बीच के अंतर को समझना पड़ेगा। बड़ा बारीक और महीन अंतर है। मैं पहले निवेदन करूं आपको कि आप भी जिक्र कर रहे थे राजस्थान की चिरंजीवी योजना का, तो राजस्थान की चिरंजीवी योजना में जो मुख्यमंत्री ashok gehlot जी ने 25 लाख का जो इलाज का इन्होंने वादा किया है, यहाँ Congress प्रवक्ता बैठे हैं भरत मेघवाल जी, आप उनसे पूछ लें कि ऐसे कितने मरीज हैं राजस्थान में जिनको आपने 25 लाख का इलाज फ्री दिया हो। ये आंकड़ों से खेलने की कवायद ये राजस्थान में Congress की पुरानी रीत रही है। यहाँ पर बड़े हॉस्पिटल सारे के सारे इस योजना से बाहर हैं। राजस्थान का कोई भी बड़ा हॉस्पिटल इस योजना में शामिल नहीं है। तो इनके आंकड़ों से खेलने की जो पुरानी इनकी परंपरा है उससे मोह इनका छूटा नहीं है। दूसरी बात अभी कर रहे थे 100 यूनिट बिजली फ्री की, मैं निवेदन करूं जिस दिन से बिजली फ्री का राजस्थान में Congress ने झुंझुना दिया उस दिन से बिजली कटौतियां शुरू हो गई और रोज अखबार में लिखा हुआ आता है आधा जयपुर जो है वो बिजली गुल रहेगी आधे जयपुर में। ये विज्ञप्ति, ये समाचार उसमें छपे हुए दिखाई पड़ते हैं। तो आप एक तरफ तो सौ यूनिट बिजली फ्री करने का वादा करते हैं और दूसरी तरफ जो है आपके यहाँ बिजली कटौती की अवधि बढ़ जाती है। आपके यहाँ किसानों के कर्ज माफी की बात करने करते हैं आप अपने घोषणा पत्र में और उसके बाद में आप भूल जाते हैं। तो इनके घोषणाओं में, इनके फ्रीबी सिस्टम में और भारतीय जनता पार्टी के तृप्तिकरण सिस्टम में बड़ा बारीक फर्क है, इसको समझना पड़ेगा। ये हमारे यहाँ जिस
मुराद जी, मुराद मुराद जी, आप आप बड़ा चालाकी से आप बचाव की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन 2018 में तक जब आपकी सरकार थी, वसुंधरा सरकार, तभी भी वो इस तरह से रोडवेज में आधे किराए मुफ्त घोषणाओं के ऐलान सरकार में होते थे और चुनाव के दौरान भी हुए थे।
जी।
अब आप उसका बड़ा बचाव कर रहे हैं। मैं फिर लौटूंगा आपके पास। मैं अखिलेश जी का रुख करता हूं। अखिलेश जी, जैसा आपने देखा, क्योंकि जाहिर तौर पर पार्टी के प्रवक्ता अपने फैसलों का बचाव करेंगे, लेकिन एक बड़ी दिलचस्प बात पूरी इस, इस, इस चुनावी घोषणाओं में पार्टियों की तरफ से ये देखने को मिलती कि जो ही उनकी सरकारें या तो चली जाती हैं, वापस लौटती हैं, तो ये तमाम घोषणाएं जारी नहीं रहती। मसलन अगर हम नब्बे फीसदी छूट दे रहे हैं ashok gehlot रोडवेज में, तो क्या सरकार बनने के बाद भी नब्बे परसेंट किराए में छूट देते रहेंगे? क्या सिलेंडर हमेशा पाँच सौ रुपये का देते रहेंगे? इस पार कभी कुछ होता नहीं, सरकार लौटते ही या तो दूसरी सरकार लौटती, तमाम योजनाएं पुरानी खत्म हो जाती, या फिर ये सरकार वापस अगर आ जाती है, राजस्थान में तो ऐसा कल्चर अभी तीस साल से है नहीं, तो क्या गारंटी की स्कीम्स जारी रहेंगी?
देखिए, ये बड़ी दुविधा खड़ी कर देता है आने वाली सरकार के लिए कि अगर आप इसको डिसकंटिन्यू करते हैं, क्योंकि पहली बात तो ये कि प्रेशर आपके ऊपर ये है कि जिस तरह से वो घोषणाएं कर रहे हैं वैसे ही आपको भी घोषणाएं करनी है। अगर वो छः सौ रुपये में सिलेंडर दे रहे हैं तो आप पाँच सौ रुपये में सिलेंडर देने की बात करेंगे, तो ये कॉम्पिटिटिव पॉलिटिक्स हो जाती है फ्रीबीज को लेकर के। इसलिए किसी भी सरकार के लिए बड़ा मुश्किल होता है किसी पार्टी जो अगली बार सरकार बनाएगी कि पिछली सरकार के काम को जारी रखा जाए या उसको डिसकंटिन्यू किया जाए, क्योंकि उससे आपके अलोकप्रिय होने का खतरा रहता है। लेकिन इसमें एक ये कहा जाता है कि शुरुआत के छः महीने एक साल तक चूंकि एक, एक अच्छा पीरियड होता है किसी भी सरकार के लिए, तो उसमें वो इस तरह के फैसले कर सकते हैं। लेकिन इसका जो दूसरा पक्ष है, जैसा मैंने पहले भी कहा था कि जो राज्यों के खजाने खाली होते हैं और इसका दुष्परिणाम ये होता है कि आप जो कल्याणकारी कार्य हैं वो नहीं कर पाते हैं, जो बुनियादी ढांचे के लिए आपको काम करने होते हैं वो आप काम नहीं कर पाते हैं। और जो बात मुराद अली जी बोल रहे थे कि आप 100 यूनिट बिजली मुफ्त दे दें, लेकिन बिजली है कहाँ? आप क्या पहले ये बताइए कि 24 घंटे बिजली दे पा रहे हैं या नहीं दे पा रहे हैं, उसके बाद आप बिजली सस्ती करने का सोचिएगा। लेकिन आप 24 घंटे बिजली इसलिए नहीं दे सकते क्योंकि आप बिजली खरीद नहीं पा रहे। अगर आपके खजाने में पैसा होता तो बिजली तो आज ग्रिड में मिलती है, आप जितनी चाहे उतनी बिजली खरीद सकते हैं, लेकिन वो आप नहीं कर पाते क्योंकि आपके पास खरीदने के लिए पैसा नहीं है। हमारा ये नियम बिल्कुल साफ तौर पर कहता है कि जो सकल घरेलू उत्पाद है उसका तीन से साढ़े तीन प्रतिशत ही आप जो है कर्ज ले सकते हैं। लेकिन आप मध्य प्रदेश को देख लीजिए, राजस्थान को देख लीजिए, छत्तीसगढ़ को देख लीजिए, पिछले छः महीने में इन तीनों चुनावी राज्यों की सरकारों ने कितना कर्जा मार्केट से उठाया है। और यानी जो अगली सरकार आएगी वो चाहे congress के शासन में BJP की आए, चाहे BJP के शासन में congress की आए, वो सबसे पहले उसके सामने चुनौती होगी कि जो कर्जा पिछली सरकार ने लिया है उसको आपको चुकाना है। तो उसका उसका तरीका यह होगा कि आप नए टैक्स लगाएंगे और टैक्स लगाएंगे तो जाहिर सी बात है कि बोझ जो है वो दूसरे तरीके से पड़ेगा।
और
तो जिस तरह से मैंने पहले कहा था कि आप एक जेब से निकाल के दूसरी जेब में डाल रहे हैं और बीच में आप वोटों की फसल काट रहे हैं, केवल और केवल यही हो रहा है।
और ये मुझे भी याद है, आपने भी काफ़ी देखा ही होगा कि अक्सर जो राजस्थान में तो वसुंधरा राजे गहलोत पर आरोप लगाती हैं कि देश राज्य को कर्जे में डुबो गए, और गहलोत जाते जाते हमेशा बोलते रहे पहले कि भाई वसुंधरा जो है सरकार राज्य को कर्जे में डुबो गई। अब वीरेंद्र भी मेरे साथ मौजूद है, हमारे संवाददाता जयपुर से। वीरेंद्र, दो जो सुप्रीम कोर्ट ने जवाब मांगा है फ्री रेवड़ियों को लेकर, आप लगातार राजस्थान में चुनाव कवर कर रहे हैं, वहाँ वहाँ लोगों से बात कर रहे हैं, कुछ लोगों से बात हुई किसी तरह से सियासी मायने क्या निकाले जा रहे हैं इसके, और खासतौर पर अगर Congress या BJP के नेताओं से बात हुई, क्या खबर है वहां पर, किस तरह का रिएक्शन है जयपुर और बाकी आसपास के शहरों में से लेकर?
बिल्कुल मनीष, जिस तरीके से ये चुनाव से पहले जो राजनीतिक दल होते हैं, चाहे मध्य प्रदेश हो चाहे राजस्थान हो या फिर ये तमाम जो स्टेट्स रहते हैं, वो चुनाव से पहले जो वहाँ के प्रदेश की जनता रहती है उनको फ्री में जो स्कीम्स होती है उनकी बेनिफिट्स देती है। उसको लेकर सुप्रीम कोर्ट ने इस पे संज्ञान लिया और चुनाव आयोग को भी चार हफ्तों के अंदर इसके अंदर जवाब मांगा। सबसे बड़ी बात यह है कि आखिर जो एक सरकार का कार्यकाल रहता है पाँच साल, पाँच साल के अंदर क्यों नहीं आप सरकार के द्वारा या फिर जो भी पार्टी की सरकार रहती है उनके द्वारा जो जो फ्री स्कीम्स होती है उनका आम जनता को बेनिफिट नहीं दिया जाता है। अगर बात की जाए राजस्थान की, तो राजस्थान के अंदर आप देखेंगे राजस्थान की जो सरकार है वो लगातार प्रदेश की जनता को कई ऐसी स्कीम्स देख रही हैं, जैसे Indira Gandhi free mobile scheme योजना हो या फिर अन्नपूर्णा फूड पैकेट योजना हो, या फिर इसके अलावा अगर बात की जाए जो किसानों को दो हज़ार यूनिट तक फ्री बिजली योजना, तमाम ऐसी स्कीम्स हैं जो आम जनता को फ्री के अंदर दी जा रही है। इसी को लेकर जो सुप्रीम कोर्ट है उसने चार हफ्ते के अंदर जवाब मांगा।
वीरेंद्र, कुछ कुछ किसी नेताओं से बात हो पाई इसे लेकर? वीरेंद्र वीरेंद्र किसी नेता से, किसी मंत्री से बात हो पाई इसे लेकर?
बिल्कुल हमारी इसको ले, जब हमने मुख्यमंत्री ashok gehlot से इस इसको लेकर हमने मुख्यमंत्री ashok gehlot से भी बात करने की कोशिश की, उन्होंने इस पे जब सवाल किया गया हमारे द्वारा तो उन्होंने साफ तौर पे ये कहा कि अभी ये पूरा मामला है मेरे संज्ञान में नहीं है, जैसे ये पूरा संज्ञान में आएगा। और रही बात हमारी फ्री स्कीम्स की, तो ये हम आज से नहीं दे रहे, पिछले जब से हमारी सरकार बनी है तब से हम ये स्कीम्स आम जनता को, इसका बेनिफिट है वो आम जनता को दे रहे हैं।
जी।
ये यही सेम सवाल मैंने जब जो केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत हैं उन्होंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उसके अंदर जब हमारे द्वारा ये सवाल किया गया तो उसमें उन्होंने कहा कि ये सुप्रीम कोर्ट है, अगर उन्होंने जो ये मामला है ये सुप्रीम कोर्ट में अभी चल रहा है तो इसके ऊपर ज़्यादा मैं कुछ नहीं बोलना चाहूँगा।
हम्म जी
जी
जी वीरेंद्र, अब वीरेंद्र हम हम सुनवा भी देते हैं दर्शकों को। अब जब ये पूछा गया ashok gehlot से, सीएम से, कि ये फ्रीबीज को लेकर जो जवाब मांगा सुप्रीम कोर्ट ने, तो उन्होंने क्या कहा?
Supreme Court ने जवाब मांगा है राजस्थान सरकार से और मध्य प्रदेश सरकार से कि चुनाव से पहले ही आप ये स्कीम्स फ्री की क्यों दे रहे हैं?
चुनाव पहले कहाँ दे रहे हम तो पाँच साल से लगातार दे रहे हैं। और Supreme Court ने किस संदर्भ में कहा है उसको मुझे जानकारी नहीं है, पहले मैं जानकारी प्राप्त करता हूँ, फिर बताऊंगा मैं कि इसमें क्या जवाब देना होगा।
तो देखा आपने, मुख्यमंत्री ने कहा मुझे इसका भी संज्ञान नहीं है, जानकारी नहीं है और ये योजनाएं हम जो है काफ़ी अरसे से चला रहे हैं। अखिलेश जी, मुख्यमंत्री भले ही अभी फिलहाल तो फौरी तौर पर पल्ला झाड़ रहे होंगे कि वो हम काफ़ी अरसे से चला रहे हैं, लेकिन ये बात किसी से छिपी हुई नहीं है कि जो तमाम फ्रीबीज जो शुरू की उन्होंने, फ्री मोबाइल, फ्री स्कूटीज़, आपके जो घरेलू सिलेंडर पर उज्ज्वला के लिए पाँच सौ रुपये में किया, पहले ज़्यादा था फिर लगातार उसकी कीमतें कम करते रहे, और सौ यूनिट्स, दो सौ यूनिट्स और किसानों को तो उससे भी ज़्यादा फ्री मिलता है। तो इस पर जो है अब Congress का जो स्टैंड रहा है, अब अब पिछले भले ही मुख्यमंत्री तो बचाव करेंगे कि काफ़ी अरसे से चल रहा है, लेकिन पिछले छः महीने का चुनाव आते आते ये सिलसिला और बढ़ जाता है। और ज़िलों की तो बात ही करें, तीन ज़िले और अनाउंस कर दिए हैं।
नहीं देखिए, ये भी सरकार के उन्हें लगता है कि वापस जीतने का एक तरीका है, अगर हमें दोबारा सत्ता में आना है, Congress को लगता है तो ये एक अच्छा तरीका हो सकता है कि आप जो है रेवड़ियाँ बांटें, लोगों को तमाम तरह के वादे करें। और आप ये भी बता दें दर्शकों को कि ashok gehlot ने वहाँ पर महंगाई राहत शिविर भी लगाए हैं, जहाँ पर कि सस्ते दाम पर कई चीज़ें उपलब्ध सरकार की ओर से कराई है।
हम्म।
तो इस लिहाज से वो एक तीर से दो निशाने कर रहे थे। पहली बात तो वो ये बता रहे थे कि महंगाई है और ये मुद्दा जो है ये केंद्र सरकार की वजह से है, और दूसरा वो मैं किस तरह से राहत दे रहा हूँ ये भी वो बताने का प्रयास इन राहत शिविरों के जरिए कर रहे थे। लेकिन जो दूसरी एक बड़ी बात इसमें है कि जब Supreme Court ये कहता है कि केंद्र सरकार हो, राजस्थान हो, मध्य प्रदेश सरकार हो या चुनाव आयोग भी हो, उन्हें जिस तरह से नोटिस दिया गया है, और आप जानते हैं कि ये मामला पहले से ही Supreme Court में चल रहा है। Supreme Court बार बार ये कहता है कि चुनाव आयोग को इसमें पहल करनी चाहिए, यहाँ तक कि पीएम भी बुलाएं, ऑल पार्टी मीटिंग और सब में मिलकर के इसमें आम राय बनाएं। लेकिन जैसा मैंने कहा कि ये कॉम्पिटिटिव पॉलिटिक्स है, इसमें कोई भी पार्टी पीछे नहीं हटना चाहेगी। हर पार्टी ये चाहेगी कि हम ज़्यादा से ज़्यादा झोली खोलें, ताकि उसमें होगा ये कि हम जितना ज़्यादा बांटेंगे उतना ज़्यादा वोट हमें मिलेगा। ये उनको मान करके वो चलते हैं। और जिस तरह से दिल्ली में आम आदमी पार्टी सरकार लगातार एक के बाद एक चुनाव जीतती आ रही है, पंजाब में भी उन्होंने इसी तरह के वादे किए और वो चुनाव जीते, तो ये अब लगता है पार्टियों को कि शायद ये जीतने का एक बहुत बड़ा ताबीज़ है कि आप जितनी रेवड़ियाँ बांटेंगे उतना ज़्यादा आपको वोट मिलेगा। और बात यह है कि देखिए, इसमें सबसे ज़्यादा बड़ी आवाज़ अगर कहीं से उठी है इसके खिलाफ तो वो pm modi की ओर से उठी है।
हम्म।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कई बार कई मौक़ों पर यह बोला है कि जो रेवड़ी संस्कृति है इससे बहुत नुकसान होगा, बल्कि यहाँ तक भी इशारा दिया कि श्रीलंका जो कि पड़ोसी देश है वहाँ पर जिस तरह के हालात बने, क्योंकि आपकी आमदनी अठन्नी है और जो खर्च जो है वो रुपया है, तो ऐसे में क्या होगा, आपका खजाना खाली होगा। और श्रीलंका में यही हुआ कि जब वहाँ पर हालात बिल्कुल विपरीत हो गए तो श्रीलंका का उदाहरण देकर के बार बार ये चेताया जा रहा है सभी राज्यों को कि कृपया आप अपने खर्च पर ध्यान दें, थोड़ा कंट्रोल करें, ताकि जो आने वाली पीढ़ियां हैं उनको भी आप कुछ दे सके, क्योंकि ये आप केवल अभी सत्ता में आ जाएं इसका खेल नहीं है, बल्कि आने वाले भविष्य के लिए जो बच्चे आएंगे, जो बड़े होंगे, उनको आप क्या दे रहे हैं, ये भी एक बड़ा प्रश्न खड़ा होता है।
जी। ये ये मौजूद पर प्रश्न उठा रहे हैं आप अखिलेश, किस तरह से नरेंद्र मोदी खासतौर पर इस पर जोर देते रहे, लेकिन एक बड़ा विरोधाभास भी है खुद भाजपा के अंदर देखें तो राज्यों में, चाहे मध्य प्रदेश हो, चाहे वो यूपी का चुनाव हो, कर्नाटक का हो, वहाँ BJP ने भी कोई कसर नहीं छोड़ी वोटरों को लुभाने के लिए। भले ही प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि राजस्थान का खजाने पर बड़ा असर पड़ेगा, कर्ज बढ़ गया है, और खुद बड़ा दिलचस्प बात यह कि जो यूपीए सरकार में जो आर्थिक सलाहकार थे मोंटेक सिंह अहलूवालिया, जो गहलोत सरकार ने ओपीएस बहाल की, उस पर खुद उन्होंने सवाल खड़े किए, लेकिन गहलोत अपना बचाव कर रहे हैं। खैर यही राजनीति है।